पूरे इतिहास में भारत की छवी लगातार बदर्टी रही है, क्योंकि इसकी सीमाई गड़ती बढ़ती रही है, और संस्कृतियों के आपस में मिलने के बावजुम्र उनमें खीचदान चलदी रही है। छोटी छोटी रियासतों में पटे हुए लोगों के देश में, तमाम मुश्किलों और फिर से उठ घड़े होने की चाहत से गुजर कर, भारत ने अपना सिर उठाया। इंडिया इमाजिज दराज उन्नीस्वी सदी का आखरी दोर, भारतिय उपमाद्वीद की यात्रा कर रह लेखक मार्क ट्वेंग में इस इलाके से प्रभावित होकर लिखा। भारत में ही मानवजाती पली बढ़ी है, यही इंसानी बोली का जन्म हुआ है, इसे एतिहासिक गाधाओं और परमपराओं की दादी और परदादी कहा जा सकता है। मार्क ट्वेंग ने पांच हजार सालों में विकसित हुए भारत की व्याख्या की थी। यह बात है उन्नीसमी सबी की, भारत की आबादी बीस करोड से ज्यादा है। यह भारत लगातार बदलाव के दौर में है। अब यह ताकतवर मुगल सामराज द्वारा संगठित इलाका नहीं है। अपने सबसे अच्छे दोर में मुगल शासन उत्तर में अफगानिस्तान के पालों से लेकर भारतिय उपमाद्वीब के सबसे दक्षनी चोर तक पहला था। हाल ही में मिली इस रंगीन फिल्म को 1930 के दशक में फिल्माया गया था। ये 16 मिली मीटर की कोड़क रूम फिल्म है जिसे पुरी तरह हाई डेफिनिशन में बदल दिया गया है। ये मध्य कालीन भारत की एक जनक है जिसके ज्यादातर हिस्से पर मुगल राज करते थे। मुगलों का प्रभाव भारत की दक्षणी दूर दराज के इलागों तक कभी नहीं तोंच पाया। यहां तक कि मध्य भारत में भी उन्हें अपना अधिकार जताने के लिए स्थानिय रियासतों के सहयोग पर निर्भर रहना पड़ता था। पर उनकी विरासत आज के भारत में भी जिन्दा है जिसे देश भर में बने स्मारकों और इमारतों के बेमिसाल आकिटेक्चर में दिखा जा सकता है और इन स्मारकों में सबसे मशहूर शानदार ताज महल है। सन 1648 में मुगल बादशा शाजहां की बेगम के मकبرे के तोर पर बना ताज महल महबत की निशानी के अलावा भी काफे कुछ है। दुनिया का ये अजूबा ऐसे भारत का प्रतीख है जो कई सग्यों की उतार चलाव के बावजूद टिका रहा है और आज भी पहले की तरह ही शान से खड़ा है। ताज महल बनवाने वाले शाजहां के लफजों में इस जहां में ये इमारत उपर वाली की एहमियत बताने के लिए बनाई गई है। सन 1862 में आखरी मुगल बहादुर शाह सफर की मौत के साथ ही मुगल सल्दनत का अंध हो गया। इसके बाद राजनीतिक अस्थिर्ता के दौर में धेर सारी छोटी-छोटी रियासतों, पबीलों और समुधायों का जन्म हुआ। और शासन करने की ताकत में ऐसा खाली बनाया जिसे भरने में कोई काम्याब नहीं हुआ। सन 1903 ये भारत के कुछ सबसे पुरानी फिल्मे है। इन्हें अमेरिकन इंवेंटर और सिनमा के पाइनियर टॉमस आर्मैट ने फिल्माया है। इस समय तक भारत के लोगों पर विदेशी राज करते हैं, जिसका केंडर आधी दुलिया के पार यूरोप के एक टापू पर है। अंग्रेज पहली बार सन 1608 में भारत आये थे। वो यहां ब्रिटिश इस्ट इंडिया कमपनी के तौर पर आये थे। शुरू में वो नुग यहां पर केवल व्यापार करने के उद्देश्य से आये थे। और फिर समय के साथ साथ उनका उद्देश्य बदला, उनकी इच्छाएं बढ़ी और उनकी राजनैतिक आकांशाएं सामने आई। दूसरा दिल्ली दरबार ये ब्रिटिश लॉर्ड करजन की अगवाई में हो रहे समारों के दर्श्य हैं, जो इससे पहले कभी प्रसारित नहीं हुए। ये ब्रिटिश लोगों द्वारा भारत में सैनिक शप्ति का अब तक का सबसे बड़ा प्रदर्शन है। भारत में संसाधनों की भरमार है। अब सत्ता इस्ट इंडिया कंपनी से ब्रिटिन के राज घराने के हाथों में जाने वाली है। सन 1858 की अपनी घोशना में ततकालिन ब्रिटिश मुनार्ख क्वीन विक्टोरिया ने कहा। हम भारत की स्थानिय रियासतों के राजाओं के लिए ये घोशना करते हैं। कि हम उनके साथ इस्ट इंडिया कंपनी या उसके नाम पर किये गए सभी समझोतों या अग्रिमेंस को स्वीकार करेंगे। और हम उन्हें पहले की ही तरह जारी रखेंगे और हम उम्मीद करते हैं कि रियासतों के राजा भी ऐसा ही करेंगे। क्वीन की स्गोशना का उदेश ये जताना है कि वो सब को साथ लेकर राज करना चाहती है। लेकिन दराज जो इस कोलोनियल ताकत का नया नाम है अब दोबारा कभी भी भारत के लोगों पर भरोसा करने के लिए तयार नहीं है। प्रिटिश राज की सामाजिक और आर्थिक नीतियां हर कीमत पर भारत के लोगों को विदेशियों की सत्ता में लाने के लिए बनी थी। उन्हें डर है की परिवर्तन सामाजिक उधन पुधर को जन्म दे सकता है जिससे एक बार फिर सन ठारा सो सत्तावन जैसे हालात पैदा हो सकते हैं। बीसमी सबी की शुरुआत ये बिटिश भारत के पश्चिमी हिस्से की बीकाने रियासत का लालगण पैलिस है। ये अपने वेशिक भारत की पांच सौ से ज्यादा रियासतों में से एक का नसारा है जो कहीं और नहीं मिलेगा। ये इंपिरियल वार कैबिनेट में अकेले गएर प्रिटिश प्रतिनिधी महराजा गंगा सिंग की तोती के शाही विभा का अवसर है। ये चमत नमक एक शानो शौकत वाली ट्रडिशनिल लाइफ स्टाइल की जलत दिखलाती है। अब भारत पर अंग्रेजों का राज है और ये दो प्रशासनिक सिस्टम्स में मटा हुआ है। भारत के साथ पीसदी हिस्सों पर अंग्रेजों की हुकूमत चलती है। बाकी का चालीस पीसदी हिस्सा रजवालों का है जिनोंने अंग्रेजों के साथ समझोते कर लिये है। कुईन विक्टोरिया त्वारा प्रिटिश राज की गोशना के महज पांच दशक बाद भारत की असली राजनीतिक सत्ता रजवालों के हाथ से निकल गई है। इनके पास वस घटी हुई ताकत की यादे ही बची है। ये हैदराबाद की एक रियासत से मिले पाग के शिकार के द्रश्य है। ये मुश्किल से दिखने वाले विज्वल्स औरिजिनल कला में हैं और इन्हें दर्शनी भारत में कॉंगारा कलान नाम के जंगल में फिलमाया गया है। स्थानिय राजा और अंग्रेज साथ मिलकर शिकार करते हैं। ये हाथियों पर शिकार के लिए निकलते हैं और उनके साथ ट्रेंड शिकारियों और हत्यारों से लैस सेनिकों की एक फौज होती है। ये लोग घेरा बना कर शिकार करते हैं। इसमें जोखिम कम होता है और देखने वालों को मज़ा आता है मौजूदा बिहार की एक रियासत बनेली के राजा के शब्दों में इसमें शिकार इस तरह किया जाता था जंगलों में बागों को लुभाने के लिए बैस के पचड़े बांध दिये गए बाग के छिपे होने की जगह को घेरने के लिए लगबग पचास हाथी भेजे गए फिर घेरा तयार हो जाने पर दो हाथियों को उस घेरे में जाकर बाग को छिपने की जगे से निकालने का हुप्म दिया गया हाथियों के करीब आने पर बाग बार बार उस्से में हमला करता था शुरू में ये बहुत रोमान चक था लेकिन फिर बाग ठक कर लेट गया रोज इस तरह के दो या तीन गेरों के साथ मैंने सैक्ण बागों का शिपार देखा है बीसमी सदी में बाग का शिपार ब्रिटिश राज का प्रतीक बना रहा ब्रिटिश राज ने महाराजाओं को ऐसे समझाओते करने के लिए मजबूर कर दिया है जिससे उनके ज्यादातर अधिकार खत्म हो गए ज्यादातर रजवारों को अपने दरवार में तैनात ब्रिटिश रिजिडेंट के दखल को जहिलना पड़ता है इदर राज ने भारतिय राजाओं की राजनी तिक आर्थिक और सैनिक ताकत खत्म कर दी और देखने में ऐसा लग सकता है कि बागों की तरह रियासतों के राजा भी बहुत ताकतवर है लेकिन पीसमी सबी की शुरुआत तक इनकी स्थिती बहुत कमजोर हो चुगी है बारह दिसंबर सनुनी सो ग्यारा दिल्ली दरवार शुरुआती फिल्म डॉक्यूमेंटरी बनाने वालों में से एक चार्ल्स अरवन ने किनिमा कलर नाम की एक नई टेकनोलोजी का इस्तिमाल किया उन्होंने डाई घंटे की फिल्म बनाई जिसका नाम था विदार किंग एन क्वीन त्रू इंडिया इस फिल्म में तीसरे दिल्ली दरवार के नजारे हैं जो ब्रिटिश समराठ जॉज दफिफ्ट के राज्या भिशेक के समय होने वाला एक सैनिक समारो है इस समारो में सबसे एहम मौजूदगी समराठ और उनकी पत्नी मेरी की है और इने भारत का एंपरर और एंपरेस घोशिद किया गया लेकिन ये इस समारो में होने वाली अकेली महत्वपूर घोशना नहीं है ब्रिटिश भारत की राजधानी अब कैलकटा से हटा कर दिल्ली लाई जाने वाली है राजधानी को कैलकटा से दिल्ली लाए जाने के प्रस्ताव पत्र में भारत के माइस रोयल लॉड हार्डिंग ने लिखा ये काफी समय से एक गंभीर असंगती मानी जाती है कि ब्रिटिश लोग अपने भारतिय इलाके के सबसे पूर्वी छोर परस्थित शहर कैलकटा से इस देश पर शासन करते हैं लेकिन कैलकटा से राजधानी हटानी की यही एक वज़े नहीं थी सन 1905 में बंगार के बटवारे के बाद ये इलाका ब्रिटिश राज के राश्रवादी विरोगियों का केंदर बन गया था सन 1911 के दरबार में समराट जॉज दलफिफ्ट द्वारा आपचारिक रूप से दिल्ली को राजधानी गोशित करने के साथ ही ये बात पक्की हो गई अब दराज का एक नया यूग शुरू होने वाला है 1930 का दशक दिल्ली ये नए निर्मानों से सजी राजधानी के सबसे शुरुवाती द्रश्य है जिसे ये रूप दिया है ब्रिटिश आर्किटेक्ट एडविल लट्येंज ने इसे डिजाइन करने और बनाने में 20 साल से भी ज्यादा लगा और ये ब्रिटिश सामराज्जी की सब्ता के एक नए अध्याय का प्रतीख है इसके बीचों बीच शांदार वाइसरोयज हाउस है जो आगे चलकर स्वतंत्र भारत में राष्ट्रपती का निवास बनेगा हिस्टोरियन मालविका सिंग और रुदरंग्शु मुखरजी ने अपनी किताब निव डिली मेकिंग ऑफ अ कैपिटल में बताया है कि लटिंज ने कितनी बारिकी से काम किया था उन्होंने इंडियन ट्र notably का बहुवी अधियन किया खासियतों और प्रदीगों की खोजगी स्थानिय निर्मान सामग्डिकी डारेक्टरी तया की धार्मिक और सेक्यूलर दोनों तरह की कला और कारीगरी की खासियतों को जमा किया और इन सब को आपस में मिला कर एक हाइब्रिड स्टाइल बनाने की कोशिश की एक नई शांदार राजधानी का निर्मार ब्रिटिश राज की सामराज्यवादी सत्ता के सबसे अच्छे दौर का प्रतीक बन गया भारत अब धीरे धीरे लेकिन दगातार बदलने लगा है 1930 का दशक ब्रिटिश भारत के पूर्वी हिस्से की बंगाल रियासत ये दारजलिंग की टॉय ट्रेन है जिसे अंग्रेजों ने भारत पर अपनी हुकूमत के सबसे अच्छे दौर में सन 1889 में बनवाया था बंगाल के नियों इसके बावजूद ये सवाल उड़ता है कि क्या आधुनिक सुधारों ने सचमुच भारतियों की जिंदगी को बेतर बनाया है इस समय तक भारत के लोग ब्रिटिश सत्ता के अधीन रहते हैं ब्रिटिश राज में सरकार में उनकी भागिदारी ना के बराबर है और ये आर्थिक और सामाजिक रूप से बहुत पिछड़ी हूई हालत में है हिस्टोरियन आयरा क्लाइन ने लिखा है अपने शुरुवाती दौर में ही ब्रिटिश राज ने भारतिय उप महाद्रीप में विकास के नए तौर तरीके स्थापित किये जिससे इंगलंड तीजी से प्रगती कर पाया और वहां के लोग संपन्य हुए और क्लाइन का एक सवाल है फिर वेस्टन प्रोग्राम्स की काम्याबी ज्यादा बड़े पैमाने पर नजर क्यों नहीं आई और एकॉनमिक डिवलपमेंट की पॉलिसीज ने बीस्वी सदी के मद्धे तक बारत के ज्यादातर लोगों को गरीबी रेखा के नीचे कैसे पहुँचा दिया जहां लोग मुश्किल से अपना पेट भर बाते है बीस्वी सदी के आगे बढ़ने के साथ ही अब तमाम भारतिय लोग गरीब से लेकर अमीर तक ये सवाल पूछने लगे है अपनी दोस्ट को लिखे एक पत्र में मैसूर रियासत के दिवान या प्रधान मंत्री सर मिर्जा इसमाईल ने लिखा मैं बढ़िया शिक्षा और हाइर पूस्ट के साथ खुशकिस्मत लोगों में से एक हूँ लेकिन कई बार मुझे बहुत मेराशा होती है मेरे स्टेटर्स और मेरी काम्यावियों के बावजूद लगभग सभी ब्रिटिश लोग मुझे अब भी अपने से नीचा समझते है वो ये नहीं समझ पाते कि वो जिस भारत की बात करते हैं वो ब्रिटिश लोगों की बनाई हुई चीज है और उनके जाने के बाद वो ज्यादर कमें तक नहीं चलेगी भारत में लोगों का विचार फिर से बदलने लगा है और इस बार वो अपने शासन पर विचार कर रहे हैं इसने गांधी जी जैसे जाने माने नेताओं के लिए पूरे देश में स्वतंतरता आंदोलन की शुरुआत करने के लिए जमीन तयार कर दी और एक बार शुरू होने पर इस आंदोलन को रोकना मुश्किल साबित होगा इस बीच बिटिश सामराज्य आदुनिक काल में सबसे हिंसक आंदोलन से गुजरने वाला है बीसमी सदी का शुरुआती दोर बिटिश हुकूमत एक बड़ी सामराज्यवादी शक्ति है और भारत इस सामराज्य के सबसे एहम नगीनों में से एक है लेकिन यहाँ अब अशान्ती है और यह तीन दशकों से पनप रही है उन्नीसमी सदी के आखरी वर्षों में यहाँ की अशान्ती में राश्च्ट्य चेतना को जन्म दिया और आखिरकार इस से इंडियन नैशनल कॉंग्रिस यानि भारतिय राश्च्ट्य कॉंग्रिस के गठन की बन्याद पड़ी इस संगठन का विचार सबसे पहले एक अंग्रेज नाकरिक आलन आक्टीविन हूँ में रखा था लेकिन कॉंग्रिस भारतिय में तरत्त वाला एक राजनीतिक संगठन है, जो ब्रिटिश राज में भारतियों की समस्याओं का समधान चाहता है सन 1914 में ये बहारत में ब्रिटिश राज के सबसे जबरदस्त राजनीतिक ग्रोधी के रूप में पन पा लेकिन अब जंग की दस्तक सुनाई दे रही है जुलाई सन 1914 से नवंबर सन 1918 तक पूरे योरोप में जबरदस्त लड़ाई छिड़ी रही जिसमें सामराज जबाती ताकतों के साथ साथ उनकी रियासतों ने भी भागिदारी की ब्रिटन, फ्रांस और रूस ने एक गठबंधन बनाया जिसमें बाद में अमेरिका, जापान और अन्य देश भी शामिल हो गए इन्होंने साथ मिलकर जर्मनी और आस्ट्रिया हंगरी का सामना किया ब्रिकिश भारत ने भारतिय सेना को जंग में उतारा दुनिया में किसी उपनिवेश की सबसे बड़ी वालेंटियर आर्मी में यहां के 12,70,000 सेनिक शामिल हुए इस विश्व युद्ध में ब्रिटिश और भारतिय सेना साथ मिलकर लड़ रही है शौरे का समान करने में ब्रिटिश और भारतिय सेनिकों के बीच कोई बेधभाव नहीं किया गया 15 भारतियों को विक्टोरिया क्रॉस दिया गया सिर्फ ब्रिटिश लोगों को दिया जाने वाला ये समान प्राप्त करने वाले ये पहले भारतिय थे लगभग 75,000 भारतिय सैनिक मारे गए और इन में से कईयों ने विदेशी जमीन पर तम तोड़ा और लाखों सैनिक खायल हुए दिसंबर सन 1917, जेरूसिलम ये बिटिश जेनरल एड्मन एलन बी द्वारा डूम ओफ रॉक पर सम्मान व्यक्त करने के दुरलब रिश्य है इनके साथ भारतिय गुड़सवार सेना और लैंसल्स के चार डिविजिन्स है भारतिय सेना फिलिस्तीन से तुर्कों को बाहर निकालने में काम्याबी का जश्न मना रही है नवंबर सन 1918 तक जमनी ने समर्पन कर दिया और जंग खत्म हो गई लेकिन कोई भी इससे सही सलामत नहीं बचा है इस विश्व युद्ध ने जीतने वाले को भी उतना ही नुकसान पहँचाया है जितना हारने वाले को ब्रिटिश सामराज्य को भी अपने देश में भारी नुकसान जेलना पड़ा है सनो 1925 ग्रेट ब्रिटिन इन अनोखी फिल्म आर्काइव्ज में बायो कलर नाम की एक खास टेक्नॉलोजी का इस्तिमाल हुआ है क्लॉड फ्रीस गरीन ने जंग के बाद ब्रिटिन की स्थिति को दिखाने के लिए बायो कलर का इस्तिमाल किया लंबी और बेरहम लडाई में सैनिक रूप से काम्याब रहने के बावजूद ब्रिटिन अब आर्थिक मुश्किलों का सामना कर रहा है ब्रिटिन को सूपर पावर बनाने वाली और द्योगी क्रांती अब धीमी पड़ रही है संबन्द लोग और धनी होते जा रहे हैं और घरीम लोग और भटेहा जिससे उचबर्ग और कामगारों के बीच फर्ग बढ़ता जा रहा है सन 1926 में यानि पहले बिश्मिल्द के खत्म होने के एक दश्यक के अंदर ब्रिटिन, कारखानों, कोईला खदानों, बस, रेल और पंदरगाओं में काम करने वालों और बिजली और गैस के कामगारों की दस दिनों की आम हरताल से ढप पड़ गया प्रशासन ने इस आम हरताल को तो खत्म करवा दिया, लेकिन ये प्रिटिश सामराजी के लिए आगे आने वाले मुश्किल हालात का पहला संगेत है इस बीच प्रथम विश्मियुद के बाद के भारत में भी एक नई असंतुष्टी पनप रही है जंग शुरू होने पर भारत के रजवारों के साथ साथ, ज़्यादातर जनता ने लड़ाई में ब्रिटिन का साथ दिया था भारतिय सैनिक अपनी मर्जी से अंग्रेजों के लिए लड़े थे और रियासतों ने युद्ध के लिए अपने खजाने खोल दिये थे भारत ने जिस उटसा से युद्ध में मदद की है, उसकी एक्ता और समर्पर ने ब्रिटिन को खुश कर दिया है भारत में अंग्रेजों का विरोध करने वाले लोगों ने भी इस उम्मीद में युद्ध के समय अपना रुख नर्म कर लिया कि शायद लड़ाई में मदद के बदले अंग्रेज उन्हें आजाद कर दे बिश्वियुद्ध खत्म होने के महज एक साल बाद ऐसा लगने लगा कि ये जल्दी ही होने वाला है सन उन्नीस सो उन्नीस में अंग्रेजों ने गवर्मेंट आफ इंडिया एक्ट पारित किया इस कानुन से सरकार में भारतियों की भागीदारी बढ़ गई इससे पार्लियमेंट में दो हाउसेज की शुरुआत हुई और स्टेट गवर्मेंट में कई एहम पद भारतियों को दे दिये गए लेकिन ये सिर्फ एक दिखावा है सेंट्रल गवर्मेंट अब भी अंग्रेजों के नियंत्रन में है रियासतों में भी टैक्स और लॉइन ओर्डर जैसे एहम पदों पर अंग्रेज ही है और फिर वक्त में करवट ली इस बार भारत का विचार एक अहिंसक आंदोलन से पैदा हुआ जो भारत के लोगों को आजादी की रहा पर ले जाने वाला है ये भारतिय स्वतंतरता संग्राम के सबसे जाने माने नेता और सामराज्यवादी ब्रिटिश राज के लिए सबसे बड़े खत्रों में से एक मोहन दास करमचंद गान्धी के खास द्रिश्य है इन्होंने रंग भेदी मुल्क साउथ आफरिका में दो दशकों तक बगालत की है जन्वरी सन 1915 में ये भारत लोटे साउथ आफरिका में रंग भेद के अनुभव ने इन्हें स्वराज के लिए आंदोलन करने की प्रेरणा दी भारत की आजादी के इस पहले आवान ने सिर्फ उच वर्गों को ही नहीं बल्कि हर वर्ग के भारतियों को आकरशित किया सन 1920 तक गान्धी ने भारतिय राष्ट्रिय कॉंग्रिस का नेत्रत्व समाल लिया और ये ब्रिटन में बनी चीजों के बहिश्टार जैसी सविने अवग्या जैसे आंदोलनों की अगवाई करने लगे सम्मान से लोग गान्धी को महात्मा कहते हैं और इन्होंने अहिंसक विरोध की शुरुआत की ये लगातार विरोध और अपने मत पर कायम रहने का ऐसा तरीका था जो आजादी की लड़ाई में बिलकुल नया था अन्य राष्ट्रियन नेताओं के साथ गान ही भी भारत के विचार में सबसे जबरदस्ट बदलाव की प्रिरना देने वाले लोगों में से थे ये एक स्वतंत्र और डिमोकर्टिक नेशन का विचार था जिस पर यहां के लोग जमोकरसी में शासन करें मैं खुद को सिपाही मानता हूँ, शांती का एक सिपाही भारत की पवित्र नदी, गंगा, जो हमारी पहचान है ये एक राष्ट्रिया पहचान है, जो आधुनिक 20 सदी में काफी सशक्त हो रही है लगबग 2 सदी की गुलामी के बाद कुछ स्वतंत्रता सेनानी, राजनीतिक बातचीत जैसे अहिंसक तरीके अपनाना चाहते हैं लेकिन भगत सिंग और चंदरशेखर आजाद जैसे कुछ लोगों ने अंग्रेजों से लगने के लिए हतियार उठा लिये अंग्रेजों ने बड़ी बेरहमी से इसे दबा दिया सन 1930 में कांग्रेस ने सन 1882 के उस दमनकारी खानून के खिलाफ आंदोलन शुरू किया जिसमें नमक बनाने और बेचने पर भारी टैक्स लेने का प्रावधान था मार्च सन 1930 के अपने एक पत्र में गांधी ने वाइस रॉयल लॉड अविन को लिखा कि ये आपनिवेशिक सत्ता का एक कड़ा कानून है और भारतिये लोगों पर इसका बहुत बुरा असर पड़ रहा है हाला कि मैं भारत में ब्रिटिश शासन को एक अभिशाप मानता हूं लेकिन मैं अंग्रेजों को दुनिया के बाकी लोगों से बुरा नहीं मानता और मैं ब्रिटिश शासन को अभिशाप इसलिए मानता हूं क्योंकि इसने लगतार शोशन वाली एक लिवस्था और ऐसे खर्चीले सैनिक और नागरिक प्रशासन के जरिये करूनों भारतियों को बढ़ाल कर दिया है जिसका खर्च ये देश नहीं उठा सकता है इसने राजनितिक रूप से हमें अंगरिज्म का हुलाम बना दिया है जिसने हमारी सभ्यता की दुनियाद खत्म कर दी है और हम कायर असहाए लोगों का देश बन कर रह गये हैं मार्च सन 1930 ब्रिटिश भारत का गुजरात प्रांद नमक पर ब्रिटिश टैक्स का बिरोध करने के लिए गांधी साबर मती में अपने आश्रम से दांधी में अर्ब सादर के तड़ तक पैदल यात्रा करने वाले हैं वहां वो ब्रिटिश कानून का उलंगन करके भारतियों द्वारा खुद अपना नमक बनाने के एक आंदोलन की अगवाई करेंगे लॉड अर्विन को लिखे गए अपने पत्र के अंत में उन्होंने बातचीत का प्रस्ताव रखा मैं जानता हूँ कि आप मुझे गिरफतार करके मेरी कोशिश को नाकाम कर सकते हैं लेकिन मेरे बाद हजारों लोग अनुशासिद्धं से ये काम करने को तयार रहेंगे और नमक कानून का उलंगन करके वो उस कानून की सजा पाने के लिए तयार रहेंगे जिसे कभी खानून के किताब में दर्ज ही नहीं होना चाहिए था मैं आपको बेवज़ा मुझे में नहीं डालना चाहता अगर आप इस मुद्धे पर मुझे से आगे बात चीत करना चाहते हैं और इस पत्र को प्रकाशित नहीं होने देना चाहते हैं तो आपका टेलिग्राम मिलते ही मैं इसे रोब दूँगा। अविन ने इसका कोई जवाब नहीं दिया। इसकी बजाए उसने गांधी को गिरफ़तार करने का हुक्म दिया। लेकिन इससे बिना डरे गांधी जी ने जील में अन्शन शिरू कर दिया। विरूद के ऐसे अनोखे तरीखों ने गांधी जी की महात्मा वाली छवी और भारत की जनता पर उनकी पकड़ को और मजबूत कर दिया। अक्टूबर सन 1931, ग्रेट ब्रिटिन। गांधी लंदन पहुचे और ब्रिटिन की जनता उनसे बहुत सम्मान से मिली। लेकिन ब्रिटिश हकूमत को अपने बक्ष में करना इतना आसान नहीं है। उस साल फरवरी में जाने माने राज ने था और आगे चलकर ब्रिटिन के प्रधान मंत्री बनने वाले विंस्टन चर्चिल ने गांधी के बारे में लिखा। मिस्टर गांधी को देखकर मुझे बहुत घिनाई। ये मिडिल टेंपल के एहसान फरमोश वकील है। और अब पूरप के फकीर की तरह आधे कपड़े में ये किंग एम्परियर के रेप्रेजन्टेटिव से बराबरी पर बाच्चीत करने के लिए वाइस रीगल पैलिस की सीड़ियों पर चड़ रहे हैं। लेकिन गांधी जी की दिल्चस्पी सिर्फ ब्रिटिश राज की नीव हिलाने में नहीं है। आजाद भारत के इनके सपने में ये भी शामिल है कि यहां के लोग अपने आपको पहचाने और अपनी सबसे पुरानी सामाजिक बुराईयों को दूर करें। पहले विश्वियुद के बाद के दौर में भारत में ब्रिटिश राज। गांधी जैसे नेताओं की अगवाई में यहां के लोगों में देश भक्ती की लहर दोड़ रही है। गांधी ने भारत के लोगों को सिर्फ ब्रिटिश रासन से आजादी के लिए लड़ने की ही प्रिरणा नहीं दी। उन्होंने उन्हें जाती, नसल, धर्म और लिंग्य के बेदभाव से भी लड़ने को कहा। सन 1932, ब्रिटिश भारत में दिल्ली से महज 160 किलोमीटर पूरब में स्थित मुरादाबाद। ये यहां के उस दलित समुदाय के लोगों के कुछ दुरलब नसारे हैं, जो हिंदू समाज में सबसे नीचे माने जाते हैं। ब्रिटिश भारत में दलित बहुत भटे हाली में रहते हैं, इनकी बस्तियां सबसे अलग धलग होती हैं, और इन्हें ऐसे काम दिये जाते हैं, जो हिंदू धर्म गरंधों के अनुसार अशुद्ध हैं। हिंदू समाज को नहीं मानने वाले पश्चिमी शासकों के होने के बावजूद, ब्रिटिश राज के दौरान भी भारतिय समाज में छुआ छूट जैसी बुराईयां मौजूद हैं। गांधी जी का मानना है कि अगर भारत को आगे बढ़ना है तो छुआ छूट जैसी बुराईयों को खत्म होना चाहिए। इन्होंने दलित समुदाय को एक नया नाम दिया, हरी जन्द, यानि ईश्वर के लोग। इसके साथ ही इन्होंने दलित समुदाय के लोगों के साथ खाने, मिलने जुन्ने और प्राथना करने जैसे सारवजनिक रूप से दिखाई दिने वाले कामों की मदद से लोगों को समझाने की कोशिश की। गांधी जी का मानना है अगर मेरा पुनरजन्म हो तो मुझे दलित के रूप में पैदा होना चाहिए ताकि मैं उनके दुख, उनकी तकलीफों और उनकी मुश्किलों को समझ सकूँ और शायद इसमे मुझे खुद को और उन सब को उनकी बुरी हालत से आजाद कराने की प् पर बसा ये शहर हमेशा से आजादी की लड़ाई का केंद्र रहा है। इस शहर ने स्वतंतरता आंदोलन के शुरुआती दिन देखे हैं जब मोती लाल नहरू जैसे नरम पंथी मेदाओं ने अपनी भारतिय पहचान कायम करने शुरू की थी। इस्ट्रिय चेतना की एक लहर की अगवाई करते हैं। गांधी जी की तरह इन्होंने भी पश्चिम में बकालत की पढ़ाई की है। ये भारत की आजादी के पक्के इरादे के साथ अपने देश लोटे है। गांधी जी की तरह ये भी बुद्धी जीवी होने के साथ साथ लोग प्रिय चन नेता भी हैं। और इन्होंने भी बारतिय जनता के बीज अपनी मजबूत जगह बना ली है। अपनी मशूर एदिहासिक किताब डिसकवरी आफ इंडिया में इन्होंने अपने देश के बारे में लिखा। बार बार विदेशी हुकूमत पे रहने के बाव हैं। ये एक मित, विचार और सपना हैं। लेकिन साथ ही ये बहुत वास्तविक और जीवन्त भी है। नेहरू और उनके पॉलिटिकल मेंटोर गांधी ने आजाद और सेकिलर इंडिया का विचार सामने रखा जिसमें हर नागरिक को बेसिक हुमन राइट्स की गारंटी हो दिसकवरी आफ इंडिया में नेहरू ने लिखा। बिना किसी सांस्कृतिक और धार्मिक भेदभाव के मिल जुल कर रहें। लेकिन सबकी राय ऐसी नहीं है। दिसम्बर सन 1930 में आल इंडिया मुस्लिम लीग के प्रेजिडेंट मुहमद इकबाल ने एक बिलकुल नया विचार पेश किया। भारत विभिन नसल के लोगों का देश है जो अलग अलग भाशाएं बोलते हैं और जिनके धर्म भी अलग अलग हैं। उनका व्यवहार किसी एक नसल चेतना से तै नहीं होता। भारत के सामपरदाइग समूहों की वास्तविक्ता को स्विकारे बिना। यहां येरोपिये लोगतंतर के सिध्धान्त को लागू नहीं किया जा सकता। इसलिए मुस्लिम लोगों द्वारा भारत के अंदर एक मुस्लिम भारत के निर्मार की मांग बिलकुल जायज है। उन्होंने आगे कहा। मैं पंजाब, उत्तर पश्चिम सीमान्त प्रांत, सिंध्र और बलुचिस्तान को एक रियासत के रूप में देखना चाहूँगा। ये ब्रिटिश सामराज्य के अंदर हो या उसके बाहर। लेकिन मुझे लगता है कि नौथ वेस्ट इंडियन मुस्लिम स्टेट का गठन ही मुसल्मानों का भविश्य होगा। कम से कम उत्तर पश्चिम भारत के मुसल्मानों का। ये पाकिस्तान के बिचार का जन्म है। लेकिन ये कई सग्यों से चले आ रहे तनाव का नतीजा है। सभी भारतिय अंग्रेजों से आजाद होना चाहते हैं। लेकिन सामपरदाइक तनाव का भारत के भविश्य पर बुरा असर पड़ेगा। 1930 के दशक के दोरान भारत में ब्रिटिश शासन से आजादी की मांग लगातार तेज होती गई। इस पुरानी फिल्म में आप आजादी की लडाई का एक दुरलब नजारा देख सकते हैं। ये आंदोलन बहुत जबरदस्थ है लेकिन इसे अपने भीतर ही गंभीर चुनोतियों का सामना करना पड़ रहा है। ब्रिटिश लोगों ने भारतियों में फूट डाल कर शासन करनी के लिए इन ही धार्मिक और जातिय तनावों का फायदा उठाया। सितंबर 1932 गांधी जी ने उची और नीची जातियों के लिए अलग-अलग राजनीतिक प्रतिनिधित्व बनाने की ब्रिटिश नीधी के बिरोध में अन्शन शुरू कर दिया। इस फिल्म में आवाज साफ ना होने के बावजूद ये गांधी जी की सबिने अवग्या के दुरलव दुर्श्य है। ब्रिटिश बारत के उत्परी हिल स्टेशन। ब्रिटिश राज के अफसर यहां छुट्टी मना रहे है। ये साहिब वाले अपने रुटबे से अच्छी तरह वाकिफ है। उर्दू लफ्स साहिब कार्थ है सर या मिस्टर। लेकिन ब्रिटिश राज में ये स्वामी या मालिक के उचे रुटबे का प्रतीख है। और इसका इस्तिमाल भारतिय लोग अंग्रेजों के लिए कर दे हैं। साहिब लोग एशो आराम और खास सहुलियतों वाली जिन्दगी जीते हैं। इन में से कुछ लोग बहुत अन्मने ढंग से भारत आये हैं। जबकि कुछ लोग ब्रिटिश राज पर इसका प्रभाव निरनायक होगा। 200 वर्षों से ज़्यादा समय से ब्रिटिन भारत पर राज कर रहा है। दराज अब तक देश में चल रहे आंदोलनों के साथ साथ पहले विश्वियुद्ध से पैदा हुई मुश्किलों से भी लड़ने में काम्याब रहा है। पहले विश्वियुद्ध के महज 20 साल बाद एक बार फिर जंग के बातल गिरने लगे। एक बार फिर येरोपिया देशों के गटबंधन की अगवाई के लिए ब्रिटिन को याद किया जाएगा। इस बार ये लड़ाई एडॉल्फ हिटलर के जर्मन खत्रे के खिलाफ है। ये लड़ाई पूरी दुनिया को चपेट में ले लेगी और किसी की भी कलपना से ज़्यादा तबाही मचाएगी। दूसरे विश्व युद्ध में जंग का मैदान, येरोप, प्रशांत क्षेत्र, आफरिका, अमेरिका, जैपान, चीन, मिदल एस्ट और भारत तक फैल जाएगा। ये दिहास में सबसे जानलिवा युद्धों में से एक होगा। जिसमें पाँच से आठ करोड़ लोग मारे जाएंगे और इनमें से जादातर लोग आम नागरिक होंगे। नाजसी फौज खत्म कर दी जाएगी और फासिजम पर हमला होगा। जर्मनी और युरोप के काफी बड़े हिस्से का राजनीतिक नक्षा बदर जाएगा। संसाधनों को खुद को फिर से मजबूत करने में लगाएगा। भारतिया लोगों के लिए दूसरा विश्वियुद्ध आजादी के लिए जोर लगाने का एक अच्छा जर्या साबित होगा। आजादी की इसकी मांग लगातार तेज और मजबूत होती जाएगी। दूसरे विश्वियुद्ध के अंध तक दुनिया का नक्षा काफी हद तक बदल जाएगा। आयन कर्टन पश्चिमी जगत को विभाजित कर देगा। ताकतवर देशों का पतन हो जाएगा। और उनकी जगे नए देश बन बेंगे। दर्राज जैसी सामराज जवादी ताकतों का सूर।